murgi. मानव ने murgi को भी अंडे व मांस के लिए पालना शुरू कर दिया था। murgi से हमें न सिर्फ अंडे व मांस मिलता है अपितु यह हमारे आसपास के हानिकारक कीटों को भी खा जाती है। murgi का उपयोग भोजन के अलावा मनोरंजन में लड़ाई करवा कर किया जाता है, कीट नियंत्रण में किया जाता है। murgi की बीट एवं फाइबर सभी काम में आते हैं। बीट का उपयोग ईंधन व खाद के रूप में होता है। वहीं पंखों से ऑर्गेनिक प्लास्टिक बनाया जाता है। murgi एक प्रकार का पक्षी है जिसका आकार अन्य पक्षियों से थोड़ा बड़ा होता है। मादा को murgi और नर को मुर्गा कहा जाता है। murgi पक्षी है पर वह उड़ नहीं पाती। murgi के कई रंग होते हैं लाल, काला, सफ़ेद और भूरा। सर्वाहारी पक्षी मानी जाती है और दाने, फल, फूल, सब्जियां, छोटे कीड़े आदि भी खाती है। जीवन काल पाँच से दस वर्ष का होता है। मुर्गियों की कुछ खास बातें। मुर्गियां चौबीस प्रकार की आवाज़ निकाल सकती है और एक दूसरे से बात कर सकती है और उनमें हर एक स्वर का अलग मतलब होता है। याददाश्त तेज होती है जिससे वह अपनी प्रजाति की सौ मुर्गियों को अलग अलग पहचान सकती है। मुर्गियों की आबादी इंसानों से ज़्यादा अनुमानित पच्चीस अरब है। मुर्गियों के अंडे का रंग उनकी प्रजाति और उनके कानों से निर्धारित होता है। लाल कान वाली murgi आमतौर पर भूरे रंग के अंडे देती है। पोषण के मामले में भूरे और सफ़ेद अंडों में कोई अंतर नहीं होता। murgi नमकीन स्वाद जानती है, मीठा नहीं। विश्व में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच सेकंड में लगभग सत्तानवे मुर्गियां मार दी जाती है। मुर्गियों के सर पर एक कलंगी होती है जो लाल रंग की होती है। हमेशा एक खास चुनी हुई जगह पर ही अंडा देती है। मुर्गियां रोजाना एक अंडा जरूर देती है और कभी कभी यह दो हो जाते हैं। बच्चों को पैदा करने के लिए मुर्गियां अंडों पर बैठती है और अपने शरीर की गर्मी देती है जिससे बच्चे अंडों से बाहर निकलते हैं और murgi के बच्चे को चूजा कहा जाता है। साउथ ईस्ट एशिया से मुर्गियों का साउथ ईस्ट एशिया से मुर्गियों की शुरुआत मानी जाती है। सबसे ज़्यादा जीने का रिकॉर्ड सोलह वर्ष का है। इक्कीस दिन में हैचिंग हो जाती है। उनतालीस पैर जीनोम्स होते हैं।